Hello guys, welcome back to my channel. मैं goldi आप लोगों का स्वागत करती हूँ। और आज ना मंडे है तो मैं कल आ गई थी संडे को, पर मैंने कल वीडियो कोई भी नहीं बनाया था और आने जाने का भी नहीं बनाया था, तो फिर मैंने आज से वीडियो स्टार्टिंग की है। तो यहाँ पर ना मैं अपना रूम क्लीन कर रही हूँ। जो दीदी थी, मतलब बड़ी वाली ननद थी, तो उन्होंने पूरा घर साफ़ कर दिया था, बस थोड़ा सा रूम बाकी था, तो वही मैंने यहाँ पर बेडशीट निकाल ली है, जाले साफ़ किए थे, बेडशीट निकाल ली है। और अब मैं यहाँ पर पूरे रूम में झाड़ू लगा लूँगी। और मेरा रूम पूरा फैला पड़ा हुआ है क्योंकि कल मैं आई हूँ, सारी चीज़ें ऐसे ही फैली पड़ी हैं। तो जो मुझे कपड़े धुलने वाले थे वो मैंने बाहर मतलब रख दिए हैं, उनको मुझे धुलना है। और ये जो कपड़े हैं ये धुलने नहीं हैं, बस हमको इसको अलमारी में सेट करना है, क्योंकि मैं धीरे धीरे करके ना काफ़ी ज़्यादा कपड़े वहाँ लेकर चली गई थी। कपड़े थी सारी, बहुत सारी चीज़ें थी जो आ, मतलब आई तो फिर लेके चली गई। तो वहाँ से जब मैं अपने हस्बैंड को देती थी ना तो फिर वो इधर उधर रख देते थे, तो फिर पूरा अलमारी फैला पड़ा है, ड्रेसिंग भी पूरा फैला पड़ा है। तो ये सारी चीज़ें आज मैं साफ़ करूँगी क्योंकि ना मुझे उलझन होने लगती है, मेरा सामान इधर उधर हो जाता है। तो तो यहाँ पर मैं झाड़ू लगा लूँगी। और झाड़ू लगाने के बाद आज थोड़ा बादल टाइप का है, इसलिए मैं डोरमेट नहीं वॉश करूँगी, बस जो मेरे कपड़े हैं उनको ही धुल कर डालूँगी। तो अगर ये मतलब सूखते हैं नहीं तो फिर मैंने सोचा चलो मैं वॉशिंग मशीन में धुल लेती हूँ, तो इसलिए इसीलिए सारे कपड़े मैंने निकाल के रख दिए हैं, वॉशिंग मशीन में डाल दूँगी। तो बस मेरे रूम का जो झाड़ू पोछा था मतलब हो गया, झाड़ू लग गया है। और मैं हल्का सा कपड़ा गीला करके पोछा लगा लूँगी, क्योंकि जब कब बारिश होती है ना तो मेरे यहाँ की फ़र्श चिपचिपी हो जाती है बहुत, जैसे लगता है ना पानी पानी, तो इसीलिए मैं बहुत मतलब पोछा बस हल्का सा गीला कर कर ही पूरे रूम को पोंछ दूँगी, जिससे चिपचिपी ना लगे। और फिर नीचे का काम मैंने फिनिश कर लिया था। और यहाँ पर वॉशिंग मशीन में मैंने सारे कपड़े भी धुल लिए हैं, बस बेडशीट डाल दी है, वो धुल रही है। और ये सारे कपड़े धुलकर मैं ड्राई पर कर दूँगी, क्योंकि इसका पानी निकाल दूँगी, नहीं तो फिर सूखने में काफ़ी टाइम लगेगा। और इस तरह से हवा में भी सूख जाएंगे, हल्की सी धूप निकलेगी तो ये रखने लायक हो जाएंगे कपड़े। और जो कपड़े मैं मतलब रखती हूँ ना उसमें मैं धूप धूप लगाकर ही रखती हूँ, ऐसे नहीं रखती हूँ, क्योंकि पता नहीं फिर कब मैं पहनूँ, और अगर ऐसे ही रख दो तो फिर स्मेल आने लगती है। इसलिए मैं धूप जब अच्छी धूप लग जाती है कपड़ों में तभी मैं कपड़े रखती हूँ। तो बस यहाँ पर मैं सारे कपड़े धुल लूँगी और फिर उसके बाद मैं लगा दूँगी, मतलब ड्राई पे लगाकर और मैं इनको फैला दूँगी। तो ये मेरा काम हो गया है और रूम क्लीन भी हो गया है। बाकी का जो काम था वो दीदी ने कर लिया था, मतलब कल ही साफ़ सफाई कर ली थी संडे को, और संडे को मेरे हस्बैंड गए थे मुझे लेने के लिए। तो अभी मैं यहाँ पर आ गई हूँ, ससुराल में हूँ और अभी मैं रुकूँगी लगभग दस से पंद्रह बीस दिन यहाँ रुकूँगी, फिर उसके बाद मैं जाऊँगी। तब तक मैं यहाँ से वीडियो डालती रहूँगी डेली। और आप लोग का कह भी रहे थे कि आप मैम आप video नहीं डाल रही हैं डेली रूटीन का और कब से अपलोड करेंगी, तो मैं अब डेली कोशिश करूँगी कि जब तक मैं यहाँ पर हूँ तो डेली वीडियो डालती रहूँ। और सारे कपड़े मैंने धुल लिए हैं, बेडशीट भी मेरी धुल गई थी पर लाइट चली गई थी तो मैं बेडशीट का पानी नहीं निकल पाया है, तो इसको मैंने ऐसे ही फैला दिया क्योंकि इसको मुझे बिछाना नहीं था, मैंने दूसरी बेडशीट चेंज करके बिछा दूँगी। तो फिर इसीलिए ये सोचा चलो ऐसे ही फैला दूँगी, सूख जाएगी, नहीं भी सूखेगी तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मेरे बाकी के कपड़े सूख जाएंगे, उनको मुझे रखना है और इसको मैं कल रख दूँगी। तो इस तरह से इसीलिए मैं ये वाली बेडशीट भी डाल दूँगी। और अभी ना मुझे अंश को भी नहलाना है और अंश यहीं पर थे, अंश में वहाँ नहीं थे मेरे साथ, बस मैं वहाँ पर अकेले ही थी। तो बस उसके बाद मैं आई थी नीचे और फिर थोड़ा सा रेस्ट किया। रेस्ट करने के बाद मैंने ये पर्दे ना मैं जब पिछली बार आई थी तभी वॉश करके फिर रख दिया था अलमारी में कि मैं अब नेक्स्ट बार जब आऊँगी तो मैं डाल दूँगी, क्योंकि एक महीने के बाद मैं आई हूँ और एक महीने में ये पर्दे टंगे टंगे वैसे भी गंदे हो जाते तो कोई फ़ायदा नहीं था। मेरे हस्बैंड ज़्यादा देर रूम में रहते भी नहीं हैं, ऑफिस चले जाते हैं और बाहर भी लेटते थे, तो इसीलिए मैंने सोचा चलो मैं अब पर्दे लगा देती हूँ क्योंकि रूम भी मैंने सफ़ा कर दिया है और अब मैंने सारे पर्दे डाल दिए हैं। तो अब रूम काफ़ी, बेडशीट भी मैंने चेंज कर दी है, सारी सारा कुछ मैंने कर दिया है अपने रूम का। जो अलमारी था मैंने अलमारी भी सेट करके रख दी है, ड्रेसिंग भी अच्छे से रख दी है, सारा कुछ मैंने जो जहाँ पर मेरा सामान था मैंने अच्छे से रख दिया है। और इस हैंगर पे ना बहुत सारे कपड़े टंगे हुए थे, उनको मैंने धुलकर अलमारी में तहा के फोल्ड करके रख दिया है। और ये साड़ी मैंने कल ही धुल ली थी जब मैं आई थी तभी, तो ये सूख गई है, तो इसको मैं फ़ोल्ड करके रख दूँगी क्योंकि मुझे ना कुछ चीज़ें अभी बक्से में डालना है, जो एक्स्ट्रा कपड़े हैं अलमारी में उनको मैं ले जाकर बक्से में डाल दूँगी, क्योंकि मुझे अलमारी ना भरी भरी नहीं अच्छी लगती है। तो जो मेरे एक्स्ट्रा कपड़े होते हैं उनको मैं निकालती जाती हूँ और फिर उनको मैं अलग रख देती हूँ, मतलब बक्से बड़े वाले बक्से में रख देती हूँ। तो यहाँ पर बेडशीट, पिलो कवर और चादर सारी चीज़ों में चीज़ों को मैंने अच्छे से लगा दिया है। ड्रेसिंग भी सही हो गई है। अब मेरा रूम पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने लगा है, बड़ा खुला खुला अच्छा लगता है और भरा भरा ना बहुत ऊब लगने लगती है। तो यहाँ पर ना भैया लेकर आए थे और अपने लिए और बालमोड़ा, तो वही वो अंश को पहना कर देख रहे थे।
नील क्या रहा है।
तो उसके बाद ना यहाँ पर मेरे, मेरा जो भांजा है वो बनाने जा रहे हैं केक। तो ये बिस्किट का केक है, जो बॉम्स बॉन्स का क्रीम वाला बिस्किट आता है, चॉकलेटी फ्लेवर वाला वही है। तो इसको मैंने मिक्सी में पहले पीस लिया है और फिर पीसने के बाद यहाँ पर मैंने इस वाले डब्बे में मतलब इसमें हमको बनाना है तो घी लगा दूँगी। और भैया यहाँ पर इनो और दूध से अच्छा सा इसका पेस्ट बना लिया है। पहले दूध डाल डाल के पेस्ट बनाया था, फिर ये इनो, एक पैकेट इनो लाए थे और उसको इसी में डाल दिया है। और ये थोड़ा सा दूध और लेकर हम लोग इसको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे और ये पेस्ट एकदम रेडी हो गया है। तो अब ये इसमें डाल के रख देंगे और मैंने वहाँ पर ना कुकर चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तो कुकर के अंदर मैंने स्टैंड रख दिया है और स्टैंड के ऊपर ये कटोरा जो है ना टिफ़िन, इसको हम लोग रख देंगे अच्छे से सेट करके, जिससे कि कोई कोई नमक भी डाल देता है नीचे, पर मैं यहाँ नमक नहीं यूज़ कर रही हूँ। और बस कुकर में बंद कर दूँगी और इसको ना बीस मिनट के बाद हम लोग खोल के देखेंगे कि ये पका है कि नहीं पका है। और ये जब पक जाएगा ना तो हम इसको आप लोगों को दिखाते हैं। और यहाँ पर ना मैंने चेक करके देखा था बीच में और बस ये एकदम पक गया है तो मैं अब इसको निकाल लूँगी। और निकालने के बाद मैं इसको रख दूँगी बाहर। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को ना वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच सके। और यहाँ पर ना मैंने टिफ़िन निकाल लिया है, कुकर को मैं रख दूँगी अलग। और ये देखिए हमारा केक बनकर रेडी हो गया है। और आप ना मेरी सिस्टर का भी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो मैं उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं मिलूँगी ना एक अच्छे से प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की बाय बाय। और आप लोग भी केक बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि कैसे बना है।